हेलो एवरीबॉडी, रूस Ukraine के वॉर के बाद जो सबसे बड़ा खतरा पूरी दुनिया के ऊपर बन रहा है वो है न्यूक्लियर वॉर का। न्यूक्लियर वॉर में हम एटॉम बॉम्ब को यूज करते हैं और हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर जो एटॉम बॉम्ब का इफेक्ट हुआ था वो ऑलरेडी पूरी दुनिया जानती है। 6 अगस्त 1945, 1945 को हिरोशिमा के ऊपर एक न्यूक्लियर बॉम्ब अटैक हुआ था, न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप हुआ था और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप किया गया, जिसका इफेक्ट इतना ज्यादा था कि 3 लाख से ज्यादा लोग मारे गए थे। आज के टाइम पे उससे कई गुना लार्ज न्यूक्लियर बॉम्ब हमारे पास मौजूद हैं। अगर पूरी दुनिया के स्टॉक पाइल की बात करें तो पूरी दुनिया के पास 13,000 से ज्यादा न्यूक्लियर बॉम्ब है, जिसमें कि यूएसएसआर के पास सबसे ज्यादा है, more than 6,500। Then second number पे आता है यूएसए, जिसके पास 5,500 से ज्यादा न्यूक्लियर बॉम्ब है। टोटल 9 कंट्री ऐसे हैं जिनके पास न्यूक्लियर स्टॉक पाइल है और and out of these 9 country and total nuclear stockpile of the world, 90% of the nuclear stockpile is held by USSR and USA alone. वैसे आज का जो की जो संख्या है 13,000 से ज्यादा, वो फिर भी कम है, क्योंकि 1980s के लास्ट होते होते जो टोटल न्यूक्लियर स्टॉक पाइल था पूरी दुनिया का वो मोर देन 70,000 था, 70,000 से ज्यादा था वो। लेकिन इसके बाद 1990s की बात है कि सीटीबीटी एक ट्रीटी साइन होती है, जिसके बाद न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट का आ, काम स्टार्ट होता है। डिसआर्मामेंट के बाद कई सारे न्यूक्लियर स्टॉक पाइल को बंद किया गया, खत्म किया गया और आज के टाइम पे 13,000 के आसपास न्यूक्लियर स्टॉक पाइल हमारे पास मौजूद है। अभी Russia Ukraine के बीच में जैसी बातें आ रही है, यूएसएसआर यूएसए के बारे में कई बार ऐसे न्यूक्लियर बॉम्ब को यूज करने की बात आ चुकी है। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के टाइम पे न्यूक्लियर बॉम्ब को यूज करने की बात ऑलरेडी पूरी दुनिया देख चुकी है। हालांकि न्यूक्लियर बॉम्ब सिर्फ अभी तक एक बार ही यूज हुआ है, वो है हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर, जिसमें कि 15 किलो टन का और बीस के 25 किलो टन का न्यूक्लियर बॉम्ब यूज हुआ था। आज के टाइम पे तो हमारे पास मेगा टन में न्यूक्लियर बॉम्ब है, जो उससे कई गुना ज्यादा है। हालांकि ये न्यूक्लियर बॉम्ब में किलो टन मेगा टन क्या होता है अभी समझेंगे हम लोग। पहले ये देखिए कि आज की आ, के सामने हमारे आज के टाइम पे हमारे पास खतरा कितना बड़ा है। इतना लार्ज है ये डेंजर कि जब हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर जो न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था उसमें सिर्फ उसी टाइम के लोग मारे गए थे, ऐसा नहीं है। Generation to generation nuclear effect रहता है, सेकेंड जनरेशन थर्ड जनरेशन तक न्यूक्लियर इफेक्ट आता है। आज के टाइम पे जब इतने ज्यादा न्यूक्लियर वेपन मौजूद हैं तो कितने जनरेशन तक इसका इफेक्ट होगा। एक video देखते हैं कि न्यूक्लियर बॉम्ब कैसे अपना इफेक्ट डालता है। ये देखिए।
देखिए कि टोटल न्यूक्लियर स्टॉकपाइल कहां कहां पर है, किन किन कंट्रीज के पास है। तो यूनाइटेड स्टेट्स के पास 5550, यूनाइटेड किंगडम के पास 225, फ्रांस 290, इजराइल 90, पाकिस्तान 165 जो इंडिया से ज्यादा है, इंडिया के पास 156, रशिया के पास 6257, चाइना 350 एंड नॉर्थ कोरिया 4250। ये न्यूक्लियर स्टॉकपाइल है पूरे वर्ल्ड के। अब देखिए कि न्यूक्लियर स्टॉकपाइल जो है पूरे वर्ल्ड का, इसमें 90% तो रशिया और यूएसए के पास है। हालांकि जो न्यूक्लियर बॉम्ब होते हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब दो टाइप के होंगे। न्यूक्लियर बॉम्ब जो होता है वो दो टाइप का होता है। तो एक तो कहलाता है फिशन बेस्ड, फिशन बेस्ड एंड दूसरा कहलाता है फ्यूजन बेस्ड। जो फिशन बेस्ड होता है वो उनकी जो कैपेसिटी होती है वो जनरली कम होती है और ये किलो टन में, किलो टन में इसकी कैपेसिटी जनरली होती है। किलो टन का मतलब क्या हो गया कि अगर हम वन किलो टन की बात करते हैं तो वन किलो टन का मतलब हो गया one thousand ton of TNT equivalent, मतलब एक हजार टन के ट्राइनाइट्रोटोल्यूइन का जो कैपेसिटी आएगा, जो इसका डिवास्टेशन होगा, उतने ही आ, के बराबर आपका जो एक किलो टन का न्यूक्लियर बॉम्ब होता है उतना ही ये डिस्ट्रक्शन कर सकता है। हिरोशिमा के ऊपर जो गिरा था न्यूक्लियर बॉम्ब उसकी कैपेसिटी थी 15 किलो टन एंड नागासाकी के ऊपर जो न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा, गिरा था उसकी कैपेसिटी थी 25 किलो टन। लेकिन आज के टाइम पे हम फिशन बेस्ड बॉम्ब को का खतरा इतना नहीं जानते जितना कि खतरा फ्यूजन बेस्ड बॉम्ब का है। जो फ्यूजन बेस्ड बॉम्ब होते हैं एक्चुअली ये फिशन को पहले यूज करता है और उसके बाद फ्यूजन को यूज करता है। फिशन और फ्यूजन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। इसका मतलब क्या है कि जो फ्यूजन बेस्ड बॉम्ब होते हैं, फ्यूजन बेस्ड बॉम्ब को टेम्परेचर बहुत ज्यादा चाहिए। ज्यादा टेम्परेचर को अचीव करने के लिए सबसे पहले फिशन रिएक्शन होता है। फिशन रिएक्शन के कारण टेम्परेचर पैदा होगा और उसी टेम्परेचर के बाद फिर फ्यूजन होता है। जहां पे फ्यूजन होगा तो फ्यूजन में जनरली हाइड्रोजन के जो आइसोटोप्स होते हैं ड्यूट्रियम एंड ट्रीटियम, तो ड्यूट्रियम एंड ट्रीटियम का मिलता है, फ्यूजन होता है और इसके कारण ही काफी ज्यादा ऊर्जा, काफी ज्यादा एनर्जी निकलती है। और since deuterium and tritium hydrogen के आइसोटोप्स हैं तभी इनको हम हाइड्रोजन बॉम्ब भी कहते हैं। So hydrogen bomb is basically fusion based nuclear bomb. जो हाइड्रोजन बॉम्ब की कैपेसिटी होती है काफी ज्यादा होती है। हाइड्रोजन बॉम्ब की कैपेसिटी करीब करीब आपका मेगाटन में होता है, मेगाटन। सो मेगाटन की बात करें, that means one megaton is equal to ten lakh ton.
of TNT, 10 lakh ton of TNT। तो आप देख सकते हैं कि 1000 टाइम्स ज्यादा स्ट्रॉन्गर है आपका hydrogen bomb. So hydrogen bomb की बात करें तो हाइड्रोजन बॉम्ब आज के टाइम पे कई सारे कंट्री हैं, जितने भी आपके न्यूक्लियर पावर्ड कंट्री उनके पास हाइड्रोजन बॉम्ब ही है। और आपके इस हिरोशिमा नागासाकी वाले बॉम्ब के कंपैरिजन में आप देखिए कितना ज्यादा डिस्ट्रक्टिव हो सकता है ये। सो, तभी पूरी दुनिया डरी हुई है न्यूक्लियर बॉम्ब के खतरे से। अब देखते हैं न्यूक्लियर बॉम्ब काम कैसे करता है, इतना ज्यादा डिस्ट्रक्शन कैसे करता है। एक्चुअली जब न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट किया जाता है तो दो तरीके से ब्लास्ट करते हैं। एक तो होता है ग्राउंड पे ब्लास्ट करना और दूसरा होता है हवा में ब्लास्ट करना। अगर मुझे किसी सिटी में बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन करना है तो हवा में उसको ब्लास्ट किया जाता है। हवा में जितना ऊपर हवा में ब्लास्ट करेंगे उसका फैलाव उतना ज्यादा होगा और उतना ही ज्यादा सिटी में डिस्ट्रक्शन क्रिएट होगा। लेकिन कई बार क्या होता है कि जो मिलिट्री बंकर्स को डिस्ट्रॉय करना है, मिलिट्री एरिया को डिस्ट्रॉय करना है, किसी कंट्री का मिलिट्री स्टॉकपाइल, न्यूक्लियर स्टॉकपाइल कहीं पड़ा हुआ है, कहीं पे मिसाइल सीलोस है, सीलोस का मतलब जहां पे मिसाइल डिपॉजिट होंगे उसके सेफ में रखा होगा, तो जहां पे मिसाइल रखा हुआ है या फिर उसके सबमरीन हमें ब्लास्ट करना है, तो इस तरीके से अगर मुझे ब्लास्ट करना होगा तो अंडरग्राउंड ब्लास्ट होगा, अंडर वाटर ब्लास्ट होगा न्यूक्लियर, न्यूक्लियर बॉम्ब का। और ऐसी कंडीशन में दायरा ज्यादा नहीं बढ़ता, लेकिन हाँ इसमें ग्राउंड के ऊपर कंप्लीट डिवास्टेशन हो जाता है। अब देखिए न्यूक्लियर बॉम्ब काम कैसे करता है कि बेसिकली जब न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप होगा या न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट होता है तो within a tenth of within a millionth of a second, एक सेकेंड के वन मिलियंथ टाइम में ही, ठीक इसके पहले एक पार्टिकल जो सॉलिड रूप में था अब वो कंप्लीटली हाई टेम्परेचर के कारण गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका होता है और धीरे-धीरे सारे एटॉमिक पार्टिकल गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट होने लग जाते हैं और बहुत ज्यादा तेज अमाउंट में एनर्जी पैदा होती है। ये एनर्जी इतना ज्यादा होता है कि आसपास का जो एयर होता है वो बहुत तेजी से राइज करना स्टार्ट हो जाता है, जो अभी आपने वीडियो में देखा। तो ये बहुत तेजी से राइज करना स्टार्ट हो जाएगा और इसके राइज करने से ये फिर पहले तो राइज करता है और जैसे जैसे राइज करेगा तो प्रेशर कम होता जाता है हवा का। As we go up in the air pressure decrease होता जाएगा और जैसे जैसे प्रेशर डिक्रीज होता है ये फैलता जाता है। तो जितना राइज करता जाएगा फैलता जाएगा और इसी को हम कहते हैं एयर ब्लास्ट। ये एयर ब्लास्ट जो होता है ये बहुत ज्यादा प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करता है आसपास के एरियाज में। जैसे अभी अगर हम बात करें तो हमारा जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो 15 पीएसआई का एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, 15 पाउंड पर स्क्वायर इंच। तो हमारा जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है 15 पीएसआई का है, जिसको हम कहते हैं 15 पाउंड पर स्क्वायर इंच।
अब आप ये समझिए कि 15 पीएसआई का जो एयर प्रेशर है, अगर इसका सिर्फ 1% पार्ट, सिर्फ 1% पार्ट भी अगर बढ़ गया एयर प्रेशर, तो इतना ज्यादा एयर प्रेशर हो जाएगा कि आपके जो दरवाजे हैं वो आप खोल नहीं पाएंगे, खिड़की आप खोल नहीं पाएंगे। कई बार जब आंधी तेज आती है, सुनामी आती है, तो ऐसे में दरवाजे, कई बार वो छत जो होता है, वुडन फ्लोर जो होता है, वुडन फ्लोर हो या वुडन सीलिंग होता है, वो कई बार हवा में उड़ जाते हैं। तो ये इसलिए ऐसा होता है क्योंकि प्रेशर डिफरेंस बहुत ज्यादा क्रिएट हो जाता है। लेकिन जब न्यूक्लियर ब्लास्ट होता है और न्यूक्लियर ब्लास्ट के बाद जो एयर ब्लास्ट क्रिएट होता है हॉट एयर के कारण, ये कई गुना ज्यादा आपका पीएसआई बढ़ा देता है। तो पीएसआई अगर 5 पीएसआई और बढ़ गया, सिर्फ 5 पीएसआई और बढ़ गया, तो 5 पीएसआई बढ़ने के कारण जहां जहां पे 5 पीएसआई का एयर डिफरेंस आ जाएगा वहां कंप्लीट डिवास्टेशन हो जाता है, सारी बिल्डिंग्स गिर जाती है। रेसिडेंशियल बिल्डिंग तो कंप्लीटली गिर जाएगी, और रेसिडेंशियल के बाद अगर कमर्शियल बिल्डिंग का कोई बहुत ज्यादा स्ट्रांग बना हुआ है तो अगर 10 पीएसआई का प्रेशर डिफरेंस आया तो रेसिडेंशियल प्लस कमर्शियल सारी ही बिल्डिंग गिर जाती है और कंप्लीट ह्यूमन लॉस हो जाता है। लेकिन जब एक न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट होगा तो पीएसआई कई गुना बढ़ जाता है, नॉट ओनली 15, 5, 10, 15, 20, ये हो सकता है जो पीएसआई बढ़ता है वो 20 प्लस पीएसआई बढ़ जाता है, ऐसे में कंप्लीट डिवास्टेशन हो जाएगा। अब जो, अ, यहाँ जो प्रेशर डिफरेंस आता है इसका ह्यूमन के ऊपर डायरेक्ट इफेक्ट नहीं आता। ह्यूमन के ऊपर इफेक्ट कैसे आता है कि अगर ह्यूमन बिल्डिंग के अंदर है तो बिल्डिंग गिर जाएगा क्योंकि बहुत ज्यादा प्रेशर डिफरेंस आता है। मान लेते हैं कि ये दीवार है और इस दीवार के ऊपर अगर बहुत ज्यादा प्रेशर का डिफरेंस आएगा तो ये टन्स में प्रेशर डिफरेंस क्रिएट कर देता है। जब हजारों टन का प्रेशर डिफरेंस इस दीवार के ऊपर आता है तो दीवार गिरेगा, इससे जान माल का नुकसान है। तो प-, ह्यूमन का नुकसान तो ऐसे होता है, ह्यूमन के ऊपर डायरेक्ट प्रेशर डिफरेंस का इफेक्ट नहीं होता क्योंकि ह्यूमंस के ऊपर सिंस चारों तरफ से प्रेशर डिफरेंस है तो इफेक्ट न्यूट्रलाइज हो जाता है। देन सेकंड इफेक्ट देखिए, तो ये तो पहला इफेक्ट आएगा एयर ब्लास्ट का। दूसरा इफेक्ट क्या होता है कि जब न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट होता है तो बहुत तेज अमाउंट में पह-, सबसे पहले, आ, लाइट निकलती है। ये लाइट इतना तेज होगा कि ये सनलाइट से भी ज्यादा होता है। और जब कभी आपने मैग्नीफाइंग ग्लास को यूज जरूर किया होगा, मैग्नीफाइंग ग्लास को सेम लाइट सनलाइट का जो होता है जब हम, आ, किसी पेपर के ऊपर रखते हैं, पेपर जलना स्टार्ट हो जाता है। पेपर जल कैसे रहा है? क्योंकि हमने जो सनलाइट है उसको एक ही जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड कर दिया। यहां लाइट इतनी तेज निकलती है कि मैग्नीफाइंग ग्लास से जैसे पूरे के पूरे सनलाइट को कॉन्सेंट्रेट कर दिया हो और हर जगह पूरी चारों तरफ ये कॉन्सेंट्रेटेड हो जाता है। दैट मीन्स कि इस लाइट के कांटेक्ट में जितनी भी चीजें आएंगी सारी जल जाएंगी। तो दूसरा इफेक्ट ये होता है जिसको हम कहते हैं बर्निंग इफेक्ट। तो पहला इफेक्ट न्यूक्लियर ब्लास्ट का ये था कि हाई प्रेशर डिफरेंस जिसको हम कहते हैं एयर ब्लास्ट होता है। तो air blast generally physical damage करेगा, बिल्डिंग्स गिर जाएंगी, कमर्शियल बिल्डिंग्स सारी की सारी गिर जाती है, ये सब प्रॉब्लम आती है। दूसरा जो इफेक्ट आता है एयर ब्लास्ट के बाद वो होता है लाइट ब्लास्ट। लाइट ब्लास्ट जिसके कारण की बर्निंग आसपास के जो एरियाज होते हैं, ह्यूमन फ्लेश होता है या फिर, आ, एनिमल्स हो गए, ट्रीज हो गए, घर हो गए, ये सब बर्न हो जाते हैं, जल जाते हैं। इसके बाद तीसरा आता है हीट ब्लास्ट। अब बर्निंग के कारण फिर आएगा हीट ब्लास्ट। अब आसपास के पार्टिकल जलना स्टार्ट हो गए, ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स जो जल रहे होंगे, कई बार ये एक साथ मिल जाते हैं और इनके मिलने से बहुत बड़ा एक हीट का एक गोला प्रोड्यूस हो जाता है। ये हीट का गोला इतना लार्ज हो सकता है और चारों तरफ फैल सकता है कि जैसे जैसे हीट फैलता जाएगा अपना खुद का एक एयर करंट प्रोड्यूस कर देता है। ये इतना लार्ज हीट का गोला होगा, अपना खुद का एक एयर करंट प्रोड्यूस करेगा और आसपास के ऑक्सीजन को कंप्लीटली सक कर देता है। आसपास की जब ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी तो इससे ऑक्सीजन की कमी के कारण जो वहां आसपास के लोग होंगे ये सफोकेशन से मर जाते हैं। सो फोर्थ होता है oxygen deprivation and it will create suffocation. ये सफोकेशन क्रिएट कर सकता है। अब ये कितने एरिया में सफोकेशन क्रिएट कर सकता है, that depends upon the quantity और द वॉल्यूम। जितना हम वॉल्यूम यूज कर रहे हैं, जितना क्वांटिटी हमारा एटॉमिक बॉम्ब का है उसके अकॉर्डिंग। बट अगर माना जाए कि एक मेगाटन का कितने एरिया में सफोकेशन आ सकता है, तो एक मेगाटन का सफोकेशन हम मान सकते हैं कि ऑलमोस्ट जो एरिया कवर करेगा सफोकेशन के लिए that will be up to ten miles. दस माइल तक के एरिया में सफोकेशन क्रिएट कर सकता है। आ, लोगों की डेथ हो सकती है, एनिमल्स की डेथ हो सकती है, everything will die in that area. तो ये इतना लार्ज इफेक्ट है आपका न्यूक्लियर बॉम्ब का, और तभी न्यूक्लियर बॉम्ब इतना खतरनाक होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये राइज होता है कि अगर न्यूक्लियर बॉम्ब इतना ही खतरनाक है तो फिर इसको बनाते क्यों है, क्यों बनाया गया इसको? एक्चुअली न्यूक्लियर बॉम्ब एक डेटरेंस की तरह काम करते हैं। डेटरेंस का मतलब ये हो गया कि अगर मेरे पास भी न्यूक्लियर बॉम्ब है, मतलब इंडिया के पास भी न्यूक्लियर बॉम्ब है और पाकिस्तान के पास भी न्यूक्लियर बॉम्ब है, तो दोनों एक दूसरे के ऊपर अटैक नहीं करेंगे, क्योंकि हमें डर होगा कि पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर बॉम्ब है, अगर एक भी न्यूक्लियर बॉम्ब हमारे, हमारे ऊपर गिर गया तो हमारा बहुत बड़ा नुकसान है। सिमिलरली अगर पाकिस्तान हमारे ऊपर अटैक करेगा और हमने पाकिस्तान के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप कर दिया तो ऑब्वियसली पाकिस्तान का भी उतना नुकसान है। तो इन that case जितने भी न्यूक्लियर कैपेबल कंट्री हैं वो आपस में जनरली अटैक नहीं कर सकते, तो डेटरेंस का काम करते हैं, डराने का काम करते हैं, दूर भगाने का काम करेंगे। इसलिए न्यूक्लियर बॉम्ब का प्रोलिफरेशन मतलब फैलाव स्टार्ट हो गया। जो डेटरेंस थ्योरी थी न्यूक्लियर बॉम्ब की, ये इनिशियली तो लगता था कि काम कर रहा है और आज भी काम जरूर कर रहा है, लेकिन एक डर हमेशा रहता है कि अगर किसी कंट्री ने न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप कर दिया फिर क्या होगा। कई बार आ, ऐसा हुआ कि ऐसा लग रहा था कि नॉर्थ कोरिया शायद न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप कर देगा। 2014 में क्राइमिया अटैक जब हुआ था रसिया के द्वारा, उस टाइम पे नाटो ने एक छोटा सा न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप जरूर किया था, ये डराने के लिए रसिया को कि हम न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप कर सकते हैं अगर आप और आगे बढ़े तो।
Russia ने उस टाइम पे इसका जवाब न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप करके नहीं दिया, लेकिन ऐसा हो सकता था कि अगर Russia एक लार्जर न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप कर देता और पूरी दुनिया में एक न्यूक्लियर वॉर स्टार्ट हो जाता, फिर क्या होता? मतलब न्यूक्लियर बॉम्ब का इफेक्ट किसी एक कंट्री तक तो होता नहीं है। बिकॉज अब क्या होता है कि जो रेडिएशन है, बिकॉज अब मैंने पांचवा तो लिखा ही नहीं, पांचवा यह था इसमें, फिफ्थ इफेक्ट जो आता है, प्रॉब्लम आती है न्यूक्लियर बॉम्ब में, वो है रेडिएशन इफेक्ट। रेडिएशन इफेक्ट जो होता है वो बहुत लंबे टाइम तक रहता है। अब जो जले हुए पार्टिकल्स हैं, जो दूर भाग रहे हैं पार्टिकल्स, तो उनके ऊपर रेडिएशन आ जाता है। ये रेडिएशन फिर ऊपर स्ट्रेटोस्फीयर में फैल जाएगा और स्ट्रेटोस्फीयर में बहुत लंबे टाइम तक रहते हैं। फिर रेन के द्वारा, जब रेन तो ट्रोपोस्फियर में हो रहा है नीचे, तो रेन के द्वारा ये आ सकता है, लेकिन फिर भी स्ट्रेटोस्फीयर में बहुत लंबे टाइम तक हो सकता है, जिसके कारण कि जनरेशन टू जनरेशन आपके ऊपर न्यूक्लियर रेडिएशन का इफेक्ट आ सकता है। तो इसका मतलब यह हो गया कि अगर किसी एक कंट्री ने दूसरे कंट्री के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप किया है तो सिर्फ वही कंट्री अफेक्टेड नहीं है, स्ट्रेटोस्फीयर के कारण या रेन के कारण ये दूसरी कंट्री के पास भी जा सकता है। So it is a loss to humanity if any country drops a nuclear bomb on another country. तो डेटरेंस वाली थ्योरी बहुत अच्छी थ्योरी लगती नहीं है। हालांकि nuclear non proliferation treaty sign किया गया था, लेकिन फिर भी कुछ कंट्री ऐसे हैं जिन्होंने बाद में चोरी छिपे न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया, उनमें इंडिया भी एक कंट्री है, जरूर है, लेकिन इन कंट्री का भी कहना है कि अगर हम न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं बनाते हैं तो हमारे ऊपर अटैक का खतरा हमेशा मौजूद रहता है, तो उनका भी एक मजबूरी है न्यूक्लियर बॉम्ब बनाना। अब बात यह आती है कि इन दोनों थ्योरी में से कौन सी थ्योरी सही है, हम न्यूक्लियर बॉम्ब के द्वारा अपना बचाव कर सकते हैं या नहीं कर सकते, या दुनिया को हमेशा डर में रखें कि न्यूक्लियर बॉम्ब जरूरी है। इसके लिए रामधारी सिंह दिनकर की एक कविता है जिसकी चार लाइनें आप, मैं बोलूंगा आपको, और ये जो कविता है ये बिल्कुल समअप करता है इस न्यूक्लियर फिनोमिना को, न्यूक्लियर डिलेमा, डिलेमा को आज के टाइम पे। ये कविता देखिए क्या है। क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन विष रहित विनीत सरल हो। राइट, इसका मतलब यह है कि अगर कोई ऐसा सांप जिसमें विष है वो नहीं काट रहा है तो उसके लिए क्षमादान है, लेकिन जिसके पास विष ही नहीं है उसको क्षमा नहीं होता और उसके ऊपर हमेशा ही अटैक होंगे। जैसे हम Ukraine का एग्जांपल देखें, Ukraine के पास पहले न्यूक्लियर हथियार थे, लेकिन बाद में एक ट्रीटी होती है, Russia के प्रेसिडेंट थे उस टाइम पे बोरिस येल्त्सिन, तो उनके टाइम पे एक ट्रीटी होती है और Ukraine ने सारे के सारे न्यूक्लियर हथियार Russia को दे दिए। आज के कॉन्टेक्स्ट में अगर सोचिए, अगर Ukraine के पास न्यूक्लियर हथियार होता तो Russia आज अटैक Ukraine के ऊपर नहीं कर पाता, जो इस पोएम को बिल्कुल जस्टिफाई करता है ये incident. So now I will take my rest with these lines, right? Thank you.